दांत के ऊपर मांस आ गया है, ये क्या है? ऐसा क्यों हो जाता है? कहीं ये कैंसर तो नहीं है? हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं डॉक्टर कंचन। आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि दांत के ऊपर जो मांस आ जाता है ये क्या होता है एंड क्यों हो जाता है, एंड इसके साथ साथ इसका treatment क्या है, यानी कि इसका इलाज क्या है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए एंड बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि वीडियो के हर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर जानेंगे कि जो दांत के ऊपर मांस आता है आखिर ये क्यों आता है, इसका क्या कारण है। सो गाइस, ये जानने से पहले सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि दांत के ऊपर जो मांस होता है, यानी कि मेडिकल टर्म में जिसे हम pulp Polyp कहते हैं, आखिर ये होता क्या है। आपके दांत किसी भी कारण से सड़ गए हो या फ्रैक्चर हो गया हो उनमें, यानी कि दांत टूट गए हो, तो बेसिकली क्या होता है कि जब हमारे दांत सड़ जाते हैं या फिर फ्रैक्चर हो जाता है तो उसमें एक गड्ढा हो जाता है एंड उस गड्ढे में जब भी हम कुछ खाते हैं तो फूड लॉजमेंट होती है, यानी कि खाना फंसता है। जब खाना फंसता है तो वो जो हमारे दांत की तीसरी लेयर होती है पल्प, जहाँ से सारे जो नर्व्स होते हैं, जो नसें होती हैं हमारे दांतों की, उसमें इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से जो पल्प होता है वो डेड कर जाता है एंड उसमें ओवर ग्रोथ होने की वजह से वो ऊपर की तरफ आ जाता है, जिसे मेडिकल टर्म में pulp Polyp कहते हैं एंड आम भाषा में उसे दांत के ऊपर मांस आना कहते हैं। अब समझ लेते हैं कि क्या कारण होता है ये होने का। सो गाइस, जो फर्स्ट कारण होता है कि अगर आपके दांत में सड़न हो गई है एंड उसमें दर्द नहीं होने की वजह से आपने उसका treatment नहीं करवाया, आपने उसे इग्नोर कर दिया। कभी कभी क्या होता है कि दांतों में सड़न हो जाती है एंड जो हमारे पल्प होते हैं वो डेड कर जाते हैं, इस वजह से उसमें दर्द नहीं होता है तो हम उसे इग्नोर करने लगते हैं। जो पल्प होती है उसमें इन्फेक्शन होने की वजह से उसका ओवर ग्रोथ हो जाता है एंड वही ऊपर की तरफ निकल आती है, जिसे हम pulp Polyp कहते हैं। दूसरा कारण है कि अगर किसी भी कारण से दांत में फ्रैक्चर हो जाती है या फिर दांतों में क्रैक्स आ जाता है, दांत टूट जाते हैं, तो में जब चोट लग जाती है तो उस वक्त जो हमारे दांत की नसें होती हैं उसमें भी चोट आ जाती है, जिससे जो पल्प होता है वो डेड कर जाता है। तो गाइस, जो तीसरा कारण होता है pulp Polyp होने का, अगर आपने कभी रेस्टोरेशन करवाया है, यानी कि अपने दांत में फीलिंग्स करवाई है एंड वो फीलिंग निकल जाती है, यानी कि आपने दांत में मसाला भरवाया एंड किसी कारण से वो मसाला दांतों से निकल गया, फिर आपने उसका दोबारा treatment नहीं करवाया, दोबारा आपने मसाला नहीं भरवाया, वैसे कंडीशन में क्या होता है कि जब हम कैविटी में फीलिंग करते हैं तो वहाँ पर एक कैविटी बनती है, यानी कि गड्ढा बनता है दांत में। जो मसाला निकल जाने के बाद वैसे ही गड्ढा खाली रह जाता है। आप जब भी कुछ भी खाते पीते हैं तो जो खाने होते हैं उसमें फंसता है, जो खाना फंसता है तो फिर वो आपके अंदर पल्प को जाके इरिटेट करता है, उसमें इन्फेक्शंस को फैलाता है एंड वही आगे जाके pulp Polyp का कारण बन जाता है। सो गाइस, यहाँ आप समझ ही गए होंगे कि जो pulp Polyp होती है यानी कि दांत के ऊपर जो मांस आता है वो कोई भी किसी भी प्रकार का कैंसर प्रॉब्लम नहीं है, घबराने की कोई बात नहीं है। Pulp Polyp जो होता है ये डेसिडुअस टूथ में यानी कि बच्चों में भी एंड परमानेंट टूथ दोनों में ये प्रॉब्लम होती है एंड इसका क्या treatment आता है ये इस वीडियो में आगे जानेंगे। पॉलिप होता है ये एसिम्टोमेटिक होता है, यानी कि इसमें कोई सिम्टम्स नहीं होती हैं, यानी कि ना किसी प्रकार का दर्द होता है एंड ना ही कोई प्रॉब्लम्स आती हैं अगर ये हो जाए तो। बट इसका आपको टाइम पे treatment ज़रूर करवाना चाहिए। बेसिकली होता क्या है कि जब पल्प का ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो जाता है तो जब हम खाना खाते हैं तो ये हमारे दांतों से दब के इसमें चोट लग जाती है। तो जब दांतों से इसमें चोट आती है तो उस टाइम पर आपको पेन हो सकता है एंड समटाइम्स चोट लगने की वजह से ब्लीडिंग यानी कि खून भी निकलता है। की बात करेंगे कि क्या treatment होता है, तो जो Pulp Polyp का treatment होता है ये डिपेंड करता है कि आपके टूथ स्ट्रक्चर्स पे, कि आपका जो टूथ का स्ट्रक्चर है यानी कि साउंड टूथ का स्ट्रक्चर है वो कितना बचा है। जैसे कि अगर आपके दांत में जो Pulp Polyp है यानी कि जो मांस आ गया है उसकी Pulp Polyp अगर ज़्यादा है एंड जो टूथ स्ट्रक्चर है वो कम बचा हुआ है, तो ऐसे केस में डॉक्टर आपको दांत निकलवाने की यानी कि एक्सट्रैक्शन करवाने की सलाह देंगे। कि ऐसे केस में क्या होता है कि जो अंदर का पल्प होता है वो उसमें बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो चुकी रहती है, उसका बहुत ज़्यादा ओवर ग्रोथ हो जाने की वजह से उस दांत को आप हम नहीं बचा सकते एंड टूथ स्ट्रक्चर ज़्यादा लॉस हो जाने की वजह से जो दांत होते हैं उसमें स्ट्रेंथ भी नहीं रह जाती है, तो वो दांत बचाने लायक नहीं होता है, फिर उसे निकाल देना ही बेहतर है। अगर आपके टूथ में जो Pulp Polyp है उसकी ग्रोथ कम है एंड जो साउंड टूथ है यानी कि जो हमारा टूथ का स्ट्रक्चर है वो ज़्यादा है, तो ऐसे कंडीशन में दांत को बचाया जा सकता है आरसीटी treatment करके। तो जब हम आरसीटी treatment करते हैं, इसमें जब फर्स्ट विजिट होता है उसमें हम सिर्फ जो Pulp Polyp यानी कि ऊपर की जो पल्प होती है, जो मांस होता है, उसे कट करके हटाया जाता है। इसमें थोड़ी बहुत ब्लीडिंग भी होती है एंड मेडिसिन्स वगैरह देकर पहले उसे ठीक किया जाता है एंड सेकेंड विजिट में फिर हम आरसीटी treatment स्टार्ट करते हैं। इस तरह से क्या होता है कि हम जो दांत होता है उसे बचा सकते हैं। अब गाइज आप लोग पूछोगे कि इस treatment में कहीं पेन तो नहीं होता है, ये सवाल तो सबसे ज़्यादा पूछी जाती है। सो गाइज don't worry, ये जो treatment होता है ये सारी treatment पेनलेस होता है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी दर्द नहीं होता है। अगर आरसीटी treatment से रिलेटेड आपके पास कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड आरसीटी का step by step procedures कैसे होता है, इसका इलाज, इस पे अलग से मेरा एक वीडियो है, लिंक में लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। गाइस आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो, आप उस पर वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। And contact number description box में दिया है, आप मुझे फ़ोन कर कर भी बोल सकते हैं। सो गाइज I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर ऐसा है तो लाइक देकर जाइए एंड अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करिए ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके। तब तक के लिए be healthy and be happy. Bye bye.